Hello Friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel sahosoft solutions पर और आप देख रहे हैं हमारा typescript का फुल tutorial सीरीज।
दोस्तों आज हम जो वीडियो लेकर आए हैं इसमें हम ये देखेंगे कि ऑपरेटर्स का क्या कंसेप्ट होता है, क्या यूज है, कितने टाइप्स के ऑपरेटर्स होते हैं typescript में, इसको हम देखेंगे आज के वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो tutorial को। दोस्तों देखिए ऑपरेटर होता क्या है पहले ये समझ। देखिए ऑपरेटर डिफाइन करता है फंक्शन को जो किसी डाटा पर हम परफॉर्म करते हैं। जैसे कि सेवन प्लस फाइव कर रहे हैं इक्वल टू ट्वेल्व हुआ, तो यहाँ पर जो सेवन और फाइव है ये दोनों ऑपरेंड है, ट्वेल्व भी आपका ऑपरेंड है, लेकिन यहाँ पर जो प्लस है ये ऑपरेटर है, इक्वल जो है ऑपरेटर है। जो डेटा पर हम परफॉर्म करते हैं वो ऑपरेटर को, ठीक है, तो जो डेटा होता है उसको हम क्या बोलते हैं, ऑपरेंड, ठीक है, जिसके थ्रू कोई फंक्शन परफॉर्म करते हैं उसको हम बोलते हैं ऑपरेटर, मतलब वो ऑपरेट कर रहा है, ठीक है। फाइव सेवन प्लस फाइव जो प्लस है दोनों को प्लस कर रहा है, इक्वल टू ट्वेल्व, तो जो सेवन फाइव और ट्वेल्व है ये तीनों क्या है, ऑपरेंड्स कहलाए जाएंगे, और प्लस और इक्वल टू जो है ये दोनों ऑपरेटर्स कहे जाएंगे। तो चलिए हम इसके टाइप को देखते हैं कि typescript में कौन-कौन से ऑपरेटर्स यूज में लिए जाते हैं, कौन-कौन सा ऑपरेटर सपोर्ट करता है typescript. पहला आपका है अर्थमेटिक ऑपरेटर, जिसमें कि बहुत सारे ऑपरेटर्स आएंगे, मैं बताऊं दिखाऊंगा आप लोग को एक एक करके सारे ऑपरेटर्स के बारे में हम देखेंगे कि कौन-कौन सा ऑपरेटर होता है अर्थमेटिक ऑपरेटर के अंदर, किस तरीके से उसको यूज करते हैं। उसके बाद लॉजिकल ऑपरेटर क्या कहलाता है, उसको कैसे यूज करते हैं, relational operator, bit wise operator, assignment operators, ternary जिसे हम कंडीशनल ऑपरेटर बोलते हैं, इसके बारे में, स्ट्रिंग ऑपरेटर, टाइप ऑपरेटर, इतने सारे ऑपरेटर्स जो हैं typescript में यूज किए जाते हैं। लेकिन इसका सिंटेक्स क्या है, एक एक ऑपरेटर्स जो है इसके अंदर कौन-कौन से ऑपरेटर, जैसे अर्थमेटिक ऑपरेटर हुआ तो इसके अंदर प्लस माइनस इस तरीके से मल्टीप्लाई डिवीजन, ये सारे अर्थमेटिक ऑपरेशंस किए जाते हैं। अर्थमेटिक के अंदर आएंगे तो उसमें कौन-कौन से होते हैं उसको हम एक एक करके एग्जाम्पल करके देखेंगे। उसी तरीके से लॉजिकल ऑपरेटर में कौन-कौन से ऑपरेटर क्लासीफाइड किए जाते हैं उसको हम एक एक करके एग्जाम्पल करेंगे जो आगे आने वाले वीडियोज में, ठीक है। आज के वीडियो हम इतना ही देख रहे हैं कि कौन-कौन से ऑपरेटर होते हैं। अब हम जो वीडियो लेकर आएंगे उसमें एक एक ऑपरेटर्स के बारे में बहुत सारे एग्जाम्पल करके देखने वाले हैं जो हमारे आए दिन प्रोग्रामिंग में यूज किए जाते हैं। तो इसलिए आगे आने वाले सारा वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये ऑपरेटर्स बहुत ही यूज में लिए जाते हैं क्योंकि ये आपका लॉजिकल पार्ट को और स्ट्रॉन्ग करते हैं। अगर इसको आप समझ लेते हैं, logical operator, relational operator, bitwise assignment, ये सारी चीज़ें आपके प्रोग्रामिंग में बहुत ही हेल्पफुल हो, होता है। तो चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में, एक एक करके सारे ऑपरेटर्स के बारे में देखेंगे। तब तक के लिए thank you so much.